अस्सलाम वालेकुम and welcome back. So guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे किटन्स के बारे में, पर्शियन किटन्स या कोई भी स्पेसिफिक ब्रीड किटन की, कैट्स की। उसमें हमें ये आइडेंटिफाई करने में बचपन में मुश्किल होता है कि वो मेल है या फीमेल है बच्चा। तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास चार छोटे छोटे प्यारे प्यारे किटन्स हैं। ये एक ही लिटर के हैं। लिटर मतलब जो कुत्ता बिल्ली कोई भी एक बार में जितने भी बच्चे देते हैं ये एक ही लिटर के हैं। जो उनकी पूरी एक डिलीवरी होती है उसमें जितने भी बच्चे होते हैं वो एक लीटर के कहलाते हैं। सो ये एक लीटर के बच्चे हैं और मतलब सारे सगे भाई बहन हैं, सिबलिंग्स हैं ये। और इसमें हम ये देखें, ये वाला बच्चा ऑड आइज़ है, इसकी एक आंख ब्लू है। और अगर आपको देखना है कि ब्लू आइज़ किस तरीके से पहचाननी है वीडियो, आपको ब्लू आइज़ किस तरीके से पहचाने है छोटे बच्चों के अंदर, क्योंकि दिक्कत होती है, तो आई बटन में लिंक आ रहा है, वो वीडियो भी पूरी चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मेल और फीमेल पहचानने की छोटे बच्चों में। तो इसमें सबसे पहले आपको जो चीज़ करनी है वो ये है कि सबसे पहले तो उन्हें थोड़ा सा बड़ा होने दें। बिल्कुल छोटे में आप भी नहीं पहचान पाओगे क्योंकि जेनिटल्स इतने ज़्यादा डेवलप्ड नहीं होते हैं। पर जैसे इसकी बात करते हैं, पर जैसे हम इस फीमेल की बात करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चीज़ मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में जाके नहीं बताऊँगा, पर यहाँ पे सिंपल चीज़ जो आपको ये देखनी है, जो इनका बटक होता है जहाँ से ये स्टूल पास करते हैं, उसके बिल्कुल नीचे इनका यूरिनरी ट्रैक्ट भी होगा जहाँ से ये सूसू करेंगे, मतलब जस्ट नीचे। तो जिसका जस्ट नीचे है वो फीमेल होती है। मैं आपको डिफरेंस दिखा सकता हूँ अगर, पर इनके बाल काफ़ी बड़े हो रहे हैं तो दिक्कत होगी, बट जस्ट नीचे जहाँ पे है जिसका वो फीमेल है, आप ये चीज़ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जिसका थोड़ा सा गैप छोड़ के है वो मेल है। जैसे आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं ये मेल है, इसका ऊपर होल है और ये काफ़ी नीचे जाके ये सूसू करेगा वहाँ से, तो ये मेल है। और बाकी आप किसी में भी अगर देखें, जैसे ये वाली हमारी तीन फीमेल्स हैं, तो इनमें वो चीज़ नहीं है। इनमें जस्ट जहाँ पे पॉटी, जहाँ से ये पॉटी करते हैं उसके जस्ट नीचे इनका दूसरा होल होता है जहाँ से ये यूरिन पास करते हैं। तो ये एक मेन डिफरेंस होता है। और दूसरा हेड साइज़, हेड साइज़ जो है वो मेल का बड़ा होता है और मेल्स इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं होते। अगर आप एक चीज़ देखें तो ये देखें, ये एक जगह छुप के बैठा हुआ है और फीमेल्स ये तीनों एक्टिव हैं। ये हमारी ऑड आइज़ में है फीमेल। तो ये एक मेन डिफरेंस है जहाँ पे मतलब दोनों जो होल्स हैं वो एकदम पास पास हैं तो वो फीमेल है, और जिसमें थोड़ा सा डिफरेंस है बीच में वो मेल है। ये आप पहचान सकते हैं और कंपेयर करके देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा। सो ये एक छोटी सी वीडियो थी इसके ऊपर। ओए छोटू कहाँ जा रहा है, पर ये भी एक ज़रूरी टॉपिक था क्योंकि लोगों के बहुत कमेंट्स आते हैं कि कैसे आइडेंटिफाई करें, कैसे आइडेंटिफाई करें। थोड़ा और टॉपिक तो है पर मैंने सोचा बना दूँ।